आप सबको स्वोगत है आपके यूटीव चैनल सीधा सोता टूतलाइजव दिन में और आज हम बात कर रहे हैं 30 एप्रिल की इश्री वरतान की जहां परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम हर सेकेंड हर स्वांस हर बूल हर कर्म में हम परमात्मा के द्वारा दी हुए जो ग्यान है सुवका और साती साथ जो गुण है जो शक्तिया है उन सब को इस्तमाल करें ताकि हम हर समय हर विक्ति के साथ हर सिचुएशन में हम विज़ई बन पाएं तो देखें प्रमात्मा कहते हैं इसके बारे में ये हो कैसे सकता है प्रमात्मा कहते हैं हर सेकंड हर खजानी को सफल कर सफलता की खुशी अनुभव करने वाले सफलता मूरत भवा सफलता की खुशी अनुभव करने वाले तो विस्तार में चलते हैं आठ शक्तिया आत्म की अगर इनको अगर हम स्मृति में रखें और हर स्वास इनके अनुसार अपने कर्म करें तो परमाद्व करते हैं यदि संकल्ब बूल कर्म संबंध संपर्क में सर प्रकार की सफलत का अनुभव करना चाते हो तो सफल करते जाओ व्यर्दनी चाहे कोई भी खाजाने जो हैं जो भी बात करें ग्यान के गुण के शक्तियों के इनको यूस करो चाहे शुआ के प्रती सफल करो चाहे और आत्मों के प्रती सफल करो तो अटोमाटीकली सफलता की खुशी अनुभव करते रहेंगे या तो आप अपने लिए यूस करो, अपने माइंड को स्टेपलाइज करो, पावफल बनाओ, वर्चियूस बनाओ, गुणों से भर दो, तो हमारे संसकार आस्ते-एस्ते बनते जाएंगे, habits बनते जाएंगे, और ये गुणों की, शक्तियों की, और ये ज्यान की, जिब habits बनेंगी, तो automatically हमारी life change होती जाएगी, ये एक दिन की बात नहीं है, लेकिन, ये 10 साल, 20 साल की बात भी नहीं है, फटा फटा आपको changes, पता सफलता की खुशी अनुभफ करते रहेंगे क्योंकि सफल करना अर्थात वर्तमान में सफलता प्राप्त करना या तो आप अपने लिए उसकर रहे हो तो वर्तमान में सफलता को मिली रही है और अगर आप किसी और को help कर रहे हो इस ग्यान से, गुण से, शक्तियों से तो आप भविश्य के लिए जमा कर रहे हो मतला कि आप तुआएं लेके जा रहे हो तो ये ग्यान कौन सा है, ये गुण कौन से है जो कि 36 गुण है और ये अश्ट शक्तियां कौन सी जिनको हम इस्तमाल करके अपने लाइफ में हर एरिया में सबलता प्राप्त कर सकते हैं इसका ज्यान आपको प्रजय पे तब्रमा को मारीज में मिलता है आप सेब्टे का कोस करें और इन चीज़ों को और गहराई से समझें इसके साथ हुम्श्याम्ति